Welcome all to EACT classes, dear students, आप सभी के लिए हमने mathematics का जो basic calculations पे lecture लाने का वादा किया था, आज हम उसकी शुरुवाद करने जा रहे हैं Mathematics को जब आप देखते हो, especially those who belong to the arts background, जिनको arts है या कोई और subject है, जिसमें उन्होंने maths नहीं पढ़ा हुआ है, तो उनको थोड़ा maths का डर रहता है तो वो डर आपको basically जानना है कि वो डर है क्या, देखे जब आप mathematics से डरते होना, profit loss की formula है, वो आपको पता होना चाहिए, वो आपको निकल जाएगा Simple interest को निकालने के लिए आपको formula है, वो आप याद कर लोगे, लेकिन आप कहां पर first जाते हो, problem का root cards क्या है, वो है calculations If your calculations are strong, अगर आपको calculations के skills अच्छे हैं, तो फिर आप कोई भी question mathematics का कर सकते हैं, तो यही चीज़, हम यही problem जो है दूर करने के लिए, आशकोल रहमान एक lecture लाएंगे, actually इसमें दो lectures आएंगे, probably 30-30 minutes के, यानि total कुल मिला के एक घंटे का आएगा, तो वो आपको सिखाएंग के, हालां कि आपका जो calculator allowed नहीं होता है, तो किस तरीकी से without calculator आपको calculations आएंगे examination में, वो यह आशक सर आपको सिखाएंगे, तो मैं यहां पर आशक सर को introduce करवाना चाहता हूँ, आशक सर ने चार बार गेट कौलिफाई किया है, इसके अलावा NTPC कौलिफाई किया है, इसके एससी जेए कौलिफाई किया है, ठीक है, सीजी एससी सीजी एकौलिफाई किया है, और हाल ही में पंचायत अकाउंट असेस्टेंट और जेके सेस्बी का जो जूनियर इंजीनिर सेवल है, उसमें भी इनकी आप्छी खासी रैंक है, तो कहने का मतलब ये है, कि आपको एक ज एक डीज़ को देखता है तो efficiently बन जाता है उस problem के साथ तो वो problems जो है ये आपके साथ जो है शेर करें गे और उन problems का solution लेकर आएंगे आशीक सरका वो आपको maths calculation पड़ाएंगे कैसे आप सब लोग welcome to IST classes formally use to sellative academy. I, आशकोर रह्मान. I am going to start your new series जैसे कि आप सब को पता ही होगा कि रिसेंटी जेकी SSB की तरफ से एक न्यू अडविटाजमेंट रिलीज हुई है VLW की उसमें एराउंड 1395 पोस्ट अडविटाज हुए है तो उससे पहले जैसे एडविटाजमेंट रिलीज हुई तो काफे सारी बच्चों का मैसेज आया था कि आप इसका बैस स्टार्ट कीजिए तो जैसे परसों स्लेबस इसका रिलीज हुआ तो हमने कल एक बिल्लकुल एक प्रॉपर वीडियो इसके रिगार्डिम बनाई कि कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपका कौन कौन से फैकल्टी पढ़ा रहा है वहाप हमारी प्लेलिस्ट में देख सकते है वह अवेलेबल है अपके हमारी यूट्यूब चैनल पर ठीक है तो लेकिन यहां पर जो हमारा जो इस स्लेबस में थोड़ी बहुत चेंज आई है एस कंपिय बेसे क्यालकेलेशन तो बहुत आपका कोई बी पिपौर्च्ण जो होता है लायक इसमें फीजिक का बहुता है या कोई और सब्जेक्ट हो झापको फ़ड़ा calculation करनी हो तो वो आपका weak रहता है तो इसलिए मैंने यहाँ पर decide किया है कि हम आपके लिए एक basic calculation series start करें ताकि आपको इस exam के लिए और even जब के अपका में exams आ रहे हैं जैसे stock assistant है याँ बाकी जो भी exam है जैसे में आपको calculation की जुरत पड़े तो आप इस calculation part को अच्छे से समझोगे और हम आपके लिए कोशिश करेंगे कि different tricks use करें कैसे हम question को tackle कैसे करना है different questions को कैसे approach करना है ठीक है कमिकवर कुछ special number से multiply multiplication आ जाता है आपके exam में तो वो चुझे हम यहाँ पर आपको सिखाने की कोशिश करेंगे like for example two digit number को multiply करना है three digit number को कैसे multiply करना है ठीक है so care so care us को कैसे याद रखना है ठीक है ऐसे 25 से कैसे multiply करना किसी number को divide कैसे करना है तो यहाँ पर जो different topics है उनको कोशिश करेंगे यहाँ पर start करने की ठीक है let's start to first thing जो आपका यहाँ पर पता होना चाहिए वह हमारा होता है multiplication of a two digit number ठीक है अगर आपके पास कोई भी two digit number होगा तो उनको कैसे multiply करना है ठीक है एक तो आपका classical way होता है जैसे आप करते आ रहे हो ठीक है लेकिन हम मैं आपके कोशिश करूँगा कि एक थोड़ा बहुत आपका modified trick सिखाओ ताकि आपको मतलब एक जल्री हो जाए exam में उसको करने के लिए और असानी में हो जाए ठीक है तो for example यहाँ पर कोई भी number ले और आप for example मुझे 12 को 35 से multiply करना है एक simple दो number लाओंगा इन दो को multiply करना है आपने करना क्या है पहले इस तरीके को आप अच्छे से समझो कि कैसे अपले करना है फिर जब आपकी practice हो जाएगी तो आप इसको आराम से कर सकते हो ठीक है तो आपने क्या करना है जैसे मुझे यहाँ पर मैंने लिखा मुझे 12 को 35 के साथ अच्छे से समझो इसको क्या करना है पहले मुझे क्या करना है इन दो को multiply करना है two five is a ten ठीक है तो one को carry करो यहां पर ठीक है फिर इसको इसके साथ multiply करना है one five is a five plus plus क्या करना है three two's a six five or six कितने हो गया 11 11 और यह carry one कितने हो गया 12 12 आगा न आपका तो आपने two 2 लिखना है, 1 क्या हो गया है, carry, फिर इसको इसको मुल्कुल करना है, 3 1s हा, 3 3 over 1 कितने हो गया है, 4th, आपको 4 20 answer आगा है, देखो, यह आपको सिखाने के लिए मुझे इतना time लग रहा है, लेकिन जब आप इसको प्रैक्टिस करोगे तो आपको बिल्कुल within no time इसका कर सकते ह हम यहाँ पर और भी question करने की कोशिश करेंगे, मुझे 45 को multiply करना है किसके साथ, like 15 के साथ, इन दो को multiply करना है, तो आपको क्या करना है, ऐसे multiply करना है, इन दो को multiply करना है, 5 5s are 25, 2 carry हो गया, 4 5s are 20, 20 plus plus 5 1s are 5 25, 25 वो कितना हो गया, 27, 7 लिखनों का 2 carry हो गया, 2 carry हो गया, 4 1s are 4 4, 4, 2 कितना होगे, 6, 675, ठीक है, तो यहाँ पर यह वाले चीज़ आपके आगे, आप इसको कैसे, जैसे जैसे आप इसको practice करोगे तो आप इसको जल्दी कर सकते हो, ठीक हो, for example, मैं आपको एक example यहाँ भी दो कि मैं कैसे इसको जल्दी करता हो, ठीक है, आप भी ऐसे कर सकत ठीक हो, like, for example, मेरे पास है कोई number 33 को मुझे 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 करना है किसके साथ, like 15 के साथ, ठीक है, तो आप ने देखो किसे करना है, 3 5s of 15, 1 में जा कहे रही होगे, 5 3s are 15, 15, 3-1-3, 15-3 कितना होगा, 18, 18 और 1 कितना होगा, 19, 9-1 carry, 3-1-3, 3-1 होगा, 4, मतलब इसनी जल्दी आप कर सकते हो इसको, मतलब विदिन 10-12 seconds आप इस question को कर सकते हो, 2-0 number को multiply कर सकते हो, ठीक है, तो ऐसे ही different आपके examples आपके पास, आप कर सकते हो practice कि इसको कैसे करना है, ठीक है, कर सकते हो, ठीक है, आपने करना है, like 45 को 75 से multiply करना है, ठीक है, 45-75 कैसे करना है, इसी trick के साथ ही, आप कर लोगे, खुद भी, ठीक है, ऐसे 36 को 72 के साथ multiply करो, ठीक है, और 15 को 26 के साथ multiply करो, कि 2-3 example और एवन बहुत सारे example आप खुद भी कर सकते हो, आपके होगा, ये 2-3 मैं यहाँ पर रख लिए है, ठीक है, तो इवन ऐसी trick को हम आगे use करेंगे, कि 3-digit number को कैसे हम multiply करेंगे, ठीक है, फिलाहल आपका ये आगया, ठीक, अब यहाँ पर एक उट trick हम करने जा रहे है, वह है, अच्छे से पढ़ लो इसको, square trick having number 5 at once place, मतलब किसी भी ऐसे number का square आपको करना है, किसी भी number आपको, अगर आपके पास कोई भी number होगा, जिसका आपको square निकालना होगा, लेकिन condition क्या है, कि उसकी once place पे 5 होना चाहिए, देखो, for example, 15 square, 25 square, 35 square, 45 square, 55 square, इसे different squares आपके पास है, उनको कैसे 2 second में आप कर सकते हो, यह आपने सेखना है, ठीक है, let's start, for example, यहाँ पी है, हम अभी करेंगे, 35 का square, 35 का square, जिखो, rule को समझो, concept को समझो, कैसे करना है, 5 को बिलकुल छोड़ना है, फिर का बचा, 3, फिर बचा, 3, 3 को 1 add करना है, 3 को 1 add करना है, कितना होगा, 4, तो 3 into 4, 3 into 4, P, इस 5 का square, क्या होगा, 25, 3 fours are, 12, 1225 answer, ठीक है, समझ देना, अच्छे से, फिर अगली example में आपको फिर से च्का होँगा, देको like, कोई और example करते है, यहां पे, like, for example, 45 का सुकर, 45 का सुकर, पहले से खलो, फिर आप मैं पता हूँगा, without using pen आप यह कर सकते हो, देको क्या करना है, पहले पीछे क्या आजाएगा, 25, 5 का, 4 का एक add कर होगा, कितना आजाएगा, 5, 4 into 5, 4 into 5, कितना होगा, 20, 20, 100, 25, ठीक है, answer, समझारी बात, यहां आपको सिखाने के लिए, अब अगर, for example, हम कैसे करेंगे question को, कि pen भी यूज़ना करना पड़, लिकिना pen यूज़ कर लो, कि आपके पस काफी time है, ऐसी बात नहीं है, कि आपके पस time नहीं है, SSB की exam में, आपके पस time है, 100 questions के लिए आपको, 2 hours है, तो आप इसको आराम से कर सकते हो, ठीक है, ठीक है, for example, यहां पर मैं एक और example आता हूँ, आपके फास, 25 का सुखे है, 25 का सुखे है, 25 का सुखे है, कैसे करना है, पीछे क्या जाएगा, 5 का 25, 2 के बाद क्या आता है, 2 को एक एड करेंगा, क्या जाएगा, 3, 2, 3, 6, 6, 25, answer, समझारे बाद कैसे करना है, ठीक हो फिर से समझाता हूँ, आप बोलोगे, 7 7 के बाद क्या था 8 7 8 0 56 56 25 ठीक है ऐसे आप बताओ 85 का सुकेर 85 का सुकेर क्या जाएगा 8 के बाद क्या था 9 8 9 0 72 72 25 ठीक है answer किसी भी number का आप सुकेर निकाल सकते हो जिसकी unit place पे 5 हो in 1 or 2 seconds ठीक है ठीक यह आपका आगया सुकेर ट्रिक हाविंग number 5 at you in place ठीक है अब एक और यहां पर ट्रिक आपके पास आता है कि सुकेर आफ number 11 ठीक है 11 11 11 11 यह ऐसे आपके कुछ questions होते हैं ठीक है इनको कैसे करना है इनको कैसे tackle करना है यह में आपको बताओंगा ठीक है for example यहां पर आपका question पहले आजाएगा 11 का सुकेर निकालो 11 का सुकेर निकालो देखो concept क्या है concept को समझो आपने simple करना है count the number of ones देखो यहां पर कितनी one है एक और दो है न दो तो इस number में जो इसका square निकालो गए उसके answer में जो highest digit होगा वो two होगा तो आपने क्या करना है आपने one से start करना है तो highest digit और फिर वापस one तक आना है मतलब क्या हुआ जो किसमें one कितने है एक और दो है न एक और दो है न number है तीन one है तो आप क्या करोगे one two three three तक गए ठीक है अब वापस जाना है वन तक क्या आ जागा two one answer समझा रही बाद ऐसे अगर आपके बस चार one होंगे इसका square निकालोंगा तो इसमें कितनी one है चार one two three four highest आ गए न फिर वापस three two one answer very simple है 11 का square one 11 का square अगर आपके ऐसा question आ आपका आ जाएगा तो आप इसको आरहा हम से निकाल सकते हो ठीक है तो यह आपको समझा गए होगा ठीक है अब हम यहां पर करेंगे एक और यहां पर जो आपका special number एक है 25 25 से कैसे किसी number को multiply करना है ठीक है multiplication by 25 multiplication by 25 ठीक है तो आपने 25 से किसी number को कैसे multiply करना है यह आपने आज़ चीखना है ठीक है फार एक्जांपल देखो मेरे पास suppose कोई number है यहां पर 24 को multiply करना है 25 के साथ 24 को multiply करना है 25 के साथ देखो मुझे 25 पसंद नहीं है हमेशा हम क्या करते हैं हम वह चीज़ प्रेफर करते है जो आपको पसंद हो तो मुझे पसंद नहीं है 25 से multiply करना अगर मैं सब्सक्राइब यहां पर बता हम आपको 24 को 100 से multiply करो का बलो कि क्या आसर बहुत असान है तो कुछ नहीं है 2400 यह सबको आता है क्योंकि 100 हमें अच्छा लगता है हम 100 से multiply करना अच्छा लगता है तो यहां पर यह वही concept हम यूज करेंगे कि हम 100 पसंद है लेकिन हमें 25 पसंद नहीं है तो अब इस 25 को हम कैसे 100 बनाएं कैसे 100 बनाएं अब इसको 4 से multiply करे 25 400 लेकिन mathematics एक ऐसा चीज है कि आप कहीं से खुद से number नहीं ला सकती हो तो अगर मैं इसे 4 से multiply किया मैं 4 से divide भी करूँगा कि 4 अपान 4 के आगए आपका 1 तो किसी number को 1 से multiply करोगा कोई effect पढ़ेगा नहीं sir बिलकुल नहीं ठीक है तो यह 25 इंटो 4 कितना आपका आजाएगा 100 है और 410, 460 का आजाएगा 600 आणसर समझा रही बात तो यहां पर हम और भी question करेंगे suppose कोई और number बतावा like like मुझे 32 को multiply करना है कि इसके साथ 25 के साथ sir मुझे यह नहीं आता है मुझे यह आता है 100 से आता है 100 से आता है तो divide करो 4 multiply करो 4 यह 100 है यह क्या आएगा 480, 32, 800, answer अब इसको multiply यह पता ही है 100 है ठीक है यह आपका आगया ऐसे ही कोई और number कोई और number इसको 25 से multiply करना होगा कौन सा sir मुझे लिखो 64 64 into 25, 64 into 25 मुझे नहीं आता है मुझे आता है 100 से multiply करना तो कैसे बनेगा 100 इसको 4 से multiply करो 24 into 4 कितना होगा 100 लेकिन divide करो 4 से ठीक है 4100, 4100, 4100, 4600, 24, 16 और इसका 100, 1600, answer दो कितना time आपको बचाएगा अगर आपको यह चीज मतला हमेचे कोशिश करो जब हम multiply करते हो ना ज़रूरी नहीं 25 से अगर आप कोई भी चीज कभी एक बार multiply कर रहे है आप कोशिश करो कि मुझे वह तेड़ा answer नहीं आना चाहिए मुझे असानी होनी चाहिए तो यह आपको चीज सीखनी है कि मुझे कैसे असान होगा ठीक है अब और कोई नमबर बताओ जिसको 25 से multiply करना होगा like 86 x 25 ठीक है तो इसको भी multiply कर सकते हो आप मतलब जी दीखना है जो question मैंने यहाँ पर बनाया अगर आपको इसको divide करना मुझे लोगा तो फिर आप जो basic trick मैंने सिखाई यहाँ पर जैसे 2 इसको multiply करते है वैसे भी आप कर सक ठीक है तो अब यहाँ पर एक और चीज है कि मल्ट सर आपने तो सिखा दिया कि 25 से कैसे multiply करना है कोई जीज को लेकिन 25 से हम divide भी कर सकते है ना for example division by 25 ठीक है division by 25 कैसे करें division by 25 कैसे करें तो कैसे करना है देखो for example कोई example में यहाँ पर लेता हूँ 12 upon 25 सर हमें कहां आता है 25 से divide करना और ऊपर एक और यहाँ पर मुसीबित आ गई है उपर numerator small आपका denominator बढ़ा है तो ज्यादा मुश्किल हो जाएगा लेकिन यहाँ पर पहले हम आपको ऐसे बताऊंगा 132 upon 100 से divide करना एक यहाँ पर पॉइंट आपका 1.32 बिल्कुल असान ही यह तो सबको आता है 100 से divide करना 1000 से divide करना 10 से divide करने यह तो सबको आता है छेकिन 25 से divide करना तो मुझे नहीं आता है ठीकिन आज की बात आप बोलोंगे नहीं से हम 25 से भी डिवाइट कर से खेंगे किसी भी नंबर को for example यहां पे है 12 upon 25, 12 upon 25, 25 से नहीं आता है, 100 से आता है, कब बनेगा 100, इसको 4 multiply करो, लेकिन उपर multiply करो नो, फिर 4, ठीक है, तो क्या जाएगा 4208, 4104, 48, नीजी क्या जाएगा 148 अब तो सर असान है, कैसे असान है, 2 0 है ना, तो यहां पे 0.48 answer, समझारी बात, थोड़ा आगया idea अब कैसे करना है, इस चीज़ को, ठीक है, ठीक है, अब एक ओर question, सब्सक्राइब, यहां पे मैं लिखूंगा, ऐसे 1, 121 upon 25, 121 upon 25, सरी मुश्किल लग रहा है, कुछ नहीं है, 4 multiply करो, उपर भी हो, नीचे भी, ठीक है, तो क्या जाएगा, उपर ही multiply करो, 4 1s are, 4, 4 2s are, 8, 4 1s are, 4, 4 84 upon 100, upon 100 है ना, upon 100 है, यह लिखने भी जूरत नहीं है, मैं यहां पर लिखा रहा हूँ, इसलिए ताकि आपका answer आजाए, even जब आपकी practice हो जाएगी, आपको पता ही 100 है, तो यहां पर answer यह है, समझारी बात, मतलब with time, with time जी चीज़ करने है, लेकिन फिलालाब आराम से कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे करो, 484 upon 100, सब 2 0 है, तो यहां पर 2 के बाद point आएगा, तो answer आपका 4.84 आ जाएगा, ठीक, ठीक है ना, यहां पर age is clear, ठीक, और कोई, और कोई, सर यहां पर यह तो हमें आगा है, लेकिन एक और question में दिखाता हूं, ठीक है, ऐसे आगा है आपका, 21.3 upon 25, 21.3 upon 25, सर यह कैसे करें, कैसे करें, इसको भी multiple करो, 4 से उपर भी और नीचे भी, ठीक है, जो कि इस point पे जान मत दो, point पे हमें बात में जान दाना, करो पहले multiple, 4, 3 point रठेना है, तो उसके बाद, पहले ही point already है, अब कितने digits के बाद point आएगा, 2 के बाद, तो answer आप कहा जाएगा, 0.852, ठीक है, 0.852, तो आप बहुत सारे question ऐसे कर सकते हो, जिनको आपको करना होगा, multiply by 25 और division by 25, ठीक है, एक और special यहां पे number है, आपका 125, 125 को कैसे multiply करना है, इसका concept भी same 25 जो ऐसा है, इसका concept भी same, 25 जो ऐसा है, multiply by 25, 25 जो कैसे multiply करना है, ठीक है, अगर 125 को आप double करो, कितना बन जाएगा, 250, 4 times multiply करो, कितना आजाएगा, 500, 8 times multiply कितना आजाएगा, 1000, यह concept है, ठीक है, अगर 125 को, 2 से multiply करो, कितना आजाएगा, 250 आजाएगा, अगर 4 से multiply क क्या आजाएगा 500 आजाएगा इसको में 8 से multiply करूं क्या आजाएगा 1000 सब्सक्राइब यह नंबर पसंद है मुझे 10 पसंद है मुझे 100 पसंद है मुझे 1000 पसंद है क्यों इसमें कुछ नहीं करना होता है आपके बस 24 इन्टो 125 24 इन्टो 125 सर यह तो मुझकिल है कैसे मुझकिल है यार मैं क्या करूंगा यह 125 मुझे पसंद नहीं मुझे इसके बद्रे क्या आना चाहिए 1000 तो 1000 कैसे आएगा इसको 8 से multiply करो ना इसको 8 से divide करो ना 8 1000 8 3000 कितना आएगा है 3 यहां पर यह कितना आजाएगा 1000 3000 3000 कितना हो गया आपका 3000 आंसर समझारी बात थोड़ा बता रहा है आपका समुझ कैसे करना है चीजों को ठीक है एक और question करते हैं कोई कैसे करेंगे question को suppose ऐसे आप का रहा है 64 64 into 125 64 into 125 सर कहां आता है यह कहां आता है इसको 8 से multiply करो इसको 8 से divide करो तो क्या जाएगा यह आपका जाएगा 1000 यह क्या जाएगा 880 64 तो और यह 1000 कितना है गया 8000 आंसर देखो यह यहां पर यूज हो रहा है अपने जब question आएगा आपको आपके पार जो 12 टीन tricks होंगी आपके कोशिश करने कि मुझे किस किस trick से solve होगा ठीक है लेकिन for example अगर आपको नहीं आ रहा तो फिर आप basic जो 2 digit number को जैसे multiply किया है उससे आप कर सकते है इसको ठीक है वो कोई issue नहीं है ठीक है क्योंकि यह कुछ special numbers होते है जहां पर आप इसको कर सकते हो ठीक है यह आगा आपका अब देखो यहां पर एक और हमारे पास topic है division by 25 division by 25 भी same है जैसे multiply by 25 है for example कोई question आप बताओ सब्सक्राइब यहां पर मुझे है यह कोई issue नहीं है like for example मुझे आ रहा है ऐसे 104 upon 125 दो को यहां पर बच्चे फास जाते जब उनको लगता है उपर छोटा number नीचे बढ़ा है सब्सक्राइब तो हमें नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा 2125 नीचे है तो क्या करेंगे आच से multiply करेंगे नीचे उपर भी आच से multiply करेंगे ठीक है तो उपर करो नहीं एट फोजा 32 थी कैरी 8000 दे 3 8108 832 नीचे क्या है 1000 1000 तो तीन डिजिट के बदा आएगा ना point answer 0.832 ठीक है ना answer कुछ नहीं करना है ठीक है तो यह आपके पास यह वाला question हो गया ठीक और कोई question करें चलो और कोई question देखते हैं सब ऐसे उपर वाला digit बड़ा है ठीक है उपर वाला digit बड़ा है 4 कहरी 820 16 164 कितना होगे 22 कहरी ठीक है 8108 822 कितना होगे 10 1 कहरी 860 48 48 और 1 कितना होगा 860 48 और 1 कितना होगा 49 49 नेचे कहा 1000 1000 1000 तीन जिरो कैंसल आंतर 49 ठीक है तो यह आपकर सकते हो ठीक ठीक है तो और को यह एक्जैंबल करते हैं इस पर यह देखो यह आपको apply करना है बाद में ऐसे नहीं मैं पढ़ा हूँगा आप याद रुक आपको इसको apply करना है different questions में ठीक कि इनको कैसे करना होगा तो उसके हिसाप से आपको इसको apply करना है ठीक है लाइक एक और कोई example करते हैं सब्सक्राइब मेरे पास question कोई 1012 upon 125 1012 upon 125 साथ यह कहा था इसको 8 से multiply करो 8 से divide करो answer आपका आ जाएगा कैसे आजाएगा 8206 वन केडी ठीक है ना 1 केडी 8108 819 ठीक है यह 008108 यह 009 6 ना अप आन थाओसंट पता है ने नीचे 1000 आ जाएगा तो तीन के बाद answer 8.8.096 आपका answer आ जाएगा ठीक अब कोई यहां पर different यहां पर आपको मैं homework दोंगा इनको आप कर लेना ठीक है suppose आप कर लेना ऐसे 2036 अपार 125 ठीक है यह आप कर लेना और कोई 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 क्वेस्टिन आप कर सकते हो ठीक है अब यहां पी एकूर trick मैं सिखाना चाहता हूँ कि square tricks देखो different numbers के square जैसे आपको जब यहां जब यहां कोई exam स्टार्ट कर देओ बैंकिंग एक्जाम तो हमें बोला जाता है कि आपने कम से कम कम से कम आपने one square से लेकर one square से लेकर thirty square तक याद रखना है लेकिन this is only for banking exam और SSC exam like SSC, CGL, SSC, CHS लिए हाँ पे आपको याद रखना है लेकिन अगर आपके बास सब्सक्राइब जी के SSB की बात करें आपको इसको याद रखने की जुरूरत भी नहीं होगी हाँ 10 square तक आप याद रख सकते हो 10 के बात कैसे करना है 11 square, 12 square, 13 square यह में आपको बताऊंगा आज इसी ट्रुक से ठीक है आपके बास 12 square क्या है आपके बास 12 square, सर मुझे कहा था 12 square मुझे याद रहता है आप यह का करना है, same way 12 into 12 जह से हम करते हैं, ठीक है समझारे बात कैसे करना है ठीक है, अब सब्सक्राइब कोई और कोई और बताओ, सब्सक्राइब 13 का square कैसे करना है, यह लिखिंगे 13 into 13, तो कैसे आ जाएगा, देखो यह simple है 3, 3, 9 और 3 कितने होगे 6, और 11, 169 अब आपको समझाने के लिए कैसे करता हूँ, देखो 3, 3's are 9, सितको समझारं है, 3, 3's are 9, सितको समझारं है 3, 1's are 3, 3 over 3, 6 or 1, 1 over 1 1, 1, 1's are 1, answer, ठीक है, याप कर सक्ते होँ, अब कोई और नमबर जैसे 15 का 15 को आपको पता है 1225 लाइक यहां पर 16 का सुक्यर 16 का सुक्यर तो कैसे करोगे आप 16 इंटो 16 करना है न ऐसे 6 6 36 3 कैरी होगे आपके पास ठीक है 6 6 6 6 6 6 6 कितने होगे 12 12 3 कितने होगे 15 ठीक है कितने होगे 156 आंसर समझारी बात कैसे करना है कॉंसर्प्ट वही है कि डो डिजिस को कैसे मुल्टिप्लियर करना है अराम से कर सकते हो एक्जाम में लिकित कोई मतब घलत नहीं करना है अपका टाइम होगा SSB एक्जाम की बात कर रहा हूं ठीक है अब सबो 17 का सुक्यर 17 का सु 29 कितने होगे कैरी 4717 717 7 कितने होगे 14 14 24 कितने होगे 18 18 1 carry 1 1s are 1 1 over 1 कितने होगे 2 289 answer समझारी भार कोई भी कर लो यार 22 का सुक है 22 का सुक है 22 का सुक है कैसे करना है 224 ठीक है 224 224 4 कितने होगे 8 ठीक है यहांचे 224 484 answer चलो बड़ा बड़ा दिखा तो 28 का सुक है 28 का सुक है 28 का सुक है कैसे करना है 880 60 4 6 होगे carry 28 16 16 16 16 कितने होगे 32 32 32 32 और यह 6 कितने होगे 38 3 होगया carry 224 4 3 कितने होगे 7 784 answer ठीक है तो आप किसी भी नमबर का सुक है याद करने की ज़रत नहीं है चलो 29 का सुक है 29 का सुक है 29 का सुक है कैसे आ जाएगा 990 81 8 आपके होगे carry 920 18 यह भी 18 आ जाएगा 18 कितने होगे 36 36 और 8 कितने होगे 44 4 4 4 4 कितने होगे 8 841 answer ठीक है तो यहां पे आपने आइस मैंने basic चीजे सिखा ही आपको फिलाल कि कैसे 2 डिजिस को कैसे multiply करना है ठीक है squares को कैसे जाद रखना है ठीक है अगर कोई number आपको osko 25 से कैसे multiply करना है 25 से कैसे divide करना है 125 से कैसा multiply करना है, 125 से कैसा divide करना है, यह आपके पास कुछ important चीज़ है, ठीक है, लेकिन यह ज़रूर है यहाँ पर आपको यह चीज़ ही आदा है, आपको और कोई question भी यहाँ पर कर सकते हो, मतलब और कोई trick भी अपनी हिसाब से calculation में भढ़ा सकते हैं, लेकिन यह कुछ basic है, ठीक है, square root कैसे निकालना है, cube root कैसे निकालना है, exact, क्यूंकि आपका square root चाहिद मेंस है नहीं से लेबस में, और बाग की जो divisibility rule यह बाग की जो भी हमारे पास calculation के लिए कुछ important चीज़ है, वह आपको अगे लेक्टर में deliver करूँग, ठीक है, thank you.